अब बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर के रामचरितमानस पर दिए बयान पर अब JDU की एंट्री हो गई है। बिहार सरकार में मंत्री और JDU नेता अशोक चौधरी ने RJD नेता चंद्रशेखर के बयान पर नाराजगी और आपत्ति व्यक्त की है। अशोक चौधरी ने कहा है कि शिक्षा मंत्री ने भ्रम फैलाने की कोशिश की है। रामचरितमानस का पूरा प्रसंग बताए बिना बयान देना ठीक नहीं है। रामचरितमानस पर सवाल नहीं उठाना चाहिए, धार्मिक ग्रंथ पर सवाल उठाना ठीक बात नहीं।
शिक्षा मंत्री डॉक्टर चंद्रशेखर के बयान को लेकर शुरू हुआ विवाद थमता नजर नहीं आ रहा है। JDU ने नाराजगी जाहिर की है। हमारे साथ हैं JDU के मंत्री अशोक चौधरी। शिक्षा मंत्री ने जो बयान दिया है उसको लेकर काफी चर्चा हुई, JDU का पक्ष अभी तक सामने नहीं आया था। JDU कैसे देखती है इस बयान को?
नहीं नहीं देखिए, हम तो ये मानते हैं कि ये बयान जो है किसी भी धर्म के ग्रंथों पर, रामचरितमानस एक धार्मिक ग्रंथ है, हिंदुओं की आस्था का ग्रंथ है, भागवत गीता हिंदुओं के आस्था का ग्रंथ है, कुरान मुसलमानों के आस्था का ग्रंथ है, बाइबल
पीएमईजीपी योजना के तहत दस लाख लोन लेकर क्या अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हो? इसे लेने के सीक्रेट्स को जानना चाहते हो? तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
ईसाइयों के आस्था का ग्रंथ है, गुरु ग्रंथ साहब सिखों के आस्था, इन सब चीजों पर किसी तरह की टीका टिप्पणी से परहेज करना चाहिए कोई भी बात। और जो चौपाई उन्होंने कहा है, मैं अधम जाति विद्या पाए भयहु जथा अहि दूध पियाए, ये किस प्रसंग में ये चौपाई कही गई है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बात तो ठीक है, लेकिन ये चौपाई रामचरितमानस में है भी लिखा हुआ, लेकिन किस प्रसंग में लिखा है? उक्त उक्ति उक्त पंक्ति को काकभूषणी जी की है। संदर्भ यह है कि वे अपने शैव गुरु के पास शिक्षा लेने गए थे, तब गुरु ने कहा था कि शिव राम के भक्त हैं। यह सुनकर मुझ शिव भक्त को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने तब उन्होंने क्रोध का कारण बताते हुए कहा कि मैं अधम जाति का होने के कारण विद्या पाकर उसी तरह हो गया जिस तरह से सांप दूध पीकर हो जाता है। तो आपको प्रसंग भी तो बताना चाहिए कि किस प्रसंग में कहा गया, किसने कहा। ये तुलसीदास जी ने अपने
पीएमईजीपी योजना के तहत दस लाख लोन लेकर क्या अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हो? इसे लेने के सीक्रेट्स को जानना चाहते हो? तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
नहीं प्रोजेक्ट किया, तो आपको तो प्रोजेक्ट भी तो करना चाहिए ना, किस प्रीटेक्स्ट में आप प्रोजेक्ट कर रहे हैं।
यानी अधूरी बात कह के चौपाई का सिर्फ एक हिस्सा बताकर भ्रम फैलाने की कोशिश की उन्होंने।
बिल्कुल बिल्कुल। अब है क्या कि एक पार्ट को आपने बता दिया और एक बात बता करके आपने पूरे देश में सेंसेशन फैला दिया और लोगों को लगता है कि आ, क्या नाम है, चंद्रशेखर जी एक गठबंधन की सरकार है और रामचरितमानस के प्रति इन लोगों का सम्मान नहीं है। तो ये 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 हम समझते हैं कि इससे हम लोगों का पूरे,
उन्होंने तो कह दिया है कि अपने बयान को वापस नहीं लेंगे, अपनी बात पे कायम।
वो अपनी बात पर भले कायम हो, वो अपनी बात पर कायम हो, लेकिन RJD ने तो ये भी कह दिया ना कि ये उनकी निजी राय है, ये उनकी निजी राय है, पार्टी का लाइन नहीं है, पार्टी के प्रवक्ता का बयान है।
लगता है कि तेजस्वी यादव को उनको बताना चाहिए कि इस तरह के बयान से परहेज करें, महागठबंधन की छवि को नुकसान।
बिल्कुल किसी भी नहीं, उनका ये बयान आना, पार्टी का ये बयान आना कि हम इनके इनका ये निजी राय है, पार्टी का लाइन नहीं है, स्पष्ट है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।